radhe krishna friends, welcome करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल cute kanha ji पे। तो आज हम अपने कान्हा जी के लिए एक और बेहतरीन ड्रेस बनाएंगे जिसका स्टाइल बिल्कुल यूनिक है। आज तक आपने ऐसी कोई भी ड्रेस नहीं देखी होगी। तो सबसे पहले हमने कोई भी जो है फैब्रिक लेना है। तो यहाँ पे मैं कॉटन का फैब्रिक यूज़ कर रही हूँ प्रिंटेड। तो इसकी मैंने एक स्ट्रिप कट कर ली है। इसकी जो लेंथ मैंने ली है वो है मेरी ट्वेंटी सेवन इंचज़ की और इसकी जो विड्थ है वो है थ्री इंचज़ की। तो मैंने जस्ट वन साइड से इसको हेमिंग दी है, थ्री साइड्स पे मैंने अभी तक कोई हेमिंग नहीं दी। तो ये देखिए इस टाइप की मैंने ये वाला फैब्रिक लिया। अब मैंने एक और जो है वाइट कलर का फैब्रिक लेना है। इसकी ये देखिए कुछ इस टाइप की मैंने स्ट्रिप ली है। इसकी जो आ, मैंने विड्थ ली है वो डेढ़ इंच की है और इसकी लेंथ मैंने दो मीटर के राउंड लेनी है, या फिर आपके कान्हा जी जिस भी साइज़ के हैं उनका घेरा जो भी बनता है आपने उसके अकॉर्डिंग सेट करनी है। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले जो हम ये वाला प्रिंटेड फैब्रिक ले रहे हैं, ये वाला, इसके ऊपर जस्ट हमने जो है प्लेट्स डालनी है और प्लेट्स भी हम बड़ी बड़ी डालेंगे इस बार, छोटी छोटी नहीं डालेंगे। तो ये देखिए इस तरह से करते हुए हमने प्लेट्स डालनी है। तो जो साइड पे मैंने हेमिंग दी थी मैं उसी साइड में प्लेट्स डाल रही हूँ। अगर आप जो है इसमें डोरी ऐड करना चाहते हो तो आप इसमें हेमिंग ना भी करें तो भी चल जाएगा, अदरवाइज़ मैं इसमें डोरी ऐड नहीं कर रही। तो इसलिए मैंने सबसे पहले इसमें हेमिंग की थी और एक ही साइड में मैंने हेमिंग क्यों की थी वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले मैंने इसमें आठ या दस प्लेट्स, मैक्सिमम आठ या दस आपने बड़ी बड़ी प्लेट्स डालनी है इस तरह से, और इसको जो घेरे को रेडी कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हम जो है प्लेट्स डालेंगे। एक ही स्टिच में आपने सभी प्लेट्स डाल लेनी है। तो ये देखिए इस तरह से जो मैंने है प्लेट्स डाली, आठ या दस प्लेट्स मेरी मैक्सिमम डाली। और इस स्ट्रिप को हमने उतना ही बनाना होता है जितना कि हमारे कान्हा जी की कमर होती है। तो मैंने उतना ही बनाया है। ये जो है चार साढ़े चार इंचज़ की एक स्ट्रिप बना ली है क्योंकि मैं पाँच नंबर के kanha ji ki dress बना रही हूँ। और ये जो आप ड्रेस देख रहे हो वो वेस्टर्न वियर में है, उसका जो घेरा है कम रहता है इसलिए मैंने कम लिया है। तो ये देखिए इस टाइप से ये जो है इसकी लुक आ गई। अब हमने क्या करना है कि जो मैंने वाइट कलर की स्ट्रिप ली थी ये वाली, तो इसके ऊपर ये डेढ़ इंच की विड्थ की एक स्ट्रिप ली थी मैंने दो मीटर की। तो इसको के ऊपर मैंने इस तरह से डबल फोल्ड करके जो है ये वाला साटन रिबन लगाना है। ये साटन रिबन आपको इजीली लेसेस वगैरह की दुकान पे मिल जाता है। ये छः या सात रुपये का जो है आठ मीटर आता है, तो आप इजीली इसको बाय कर सकते हो। तो इस तरह से मैंने इसको लगाना है, दोनों साइड्स पे मैंने लगा लेना है।
तो ये देखिए, जो मैंने पट्टी आपको बताई थी उस स्ट्रिप के दोनों साइड्स पे मैंने जो है रिबन को रैप कर लिया है। दोनों साइड्स जो है हाफ हाफ जो है रिबन आएगा। ये मैंने हाफ इंची का रिबन लिया तो, तो जो है zero point two five inches का वन वन साइड में रिबन लग जाता है। अब मैंने क्या करना है कि जो भी हमारा ये वाला घेरा बनकर रेडी हुआ है, ये वाला सारा जितनी मैंने स्ट्रिप ली थी तो उतनी मैंने ये वाली जो है स्ट्रिप रेडी करनी है। तो वो स्ट्रिप कैसे रेडी होगी, मैंने सेंटर में इस तरह से जो है स्टिच लगाना है। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने जो है प्लेट्स डालते जाना है। और अब जो मैंने प्लेट्स डालनी है ज़्यादा गहरी नहीं डालनी, क्योंकि दो मीटर की मैंने स्ट्रिप ली है तो वो पूरे जो मेरे घेरे पर आनी चाहिए। तो इसके लिए मैं थोड़ा सा दूर दूर जो है फटाफट से ये वाली इस तरह से सिलवटें डाल लूँगी। और ये जो एक पट्टी रेडी कर लेती हूँ मैं। ये जो मैंने घेरा रेडी किया था उसके ऊपर ये जो मैंने अब फ्रिल रेडी की थी उसको मैंने कुछ इस तरह से रखकर और यहाँ पे थोड़ा सा राउंड शेप में जाएगा तो और यहाँ पे इस तरह से राउंड शेप में करते हुए यहाँ तक इस तरह से स्टिच लगाकर कंप्लीट करना है। तो ये स्टिच लगाने के बाद कुछ इस टाइप की ये रेडी हो जाएगी। अब मैंने क्या किया, सबसे पहले तो मैंने ली थी यहाँ से डेढ़ इंचज़ की विड्थ की एक स्ट्रिप। अब मैंने लेनी है आधा इंची विड्थ की एक स्ट्रिप और उसके भी दोनों साइड पे इलास्टिक लगाना है इसकी चोली बनाने के लिए। और सेम पैटर्न में मैंने यही स्टाइल इसका भी रेडी करना है। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने सेम जो है स्ट्रिप बना ली है। अब मैंने क्या करना है कि कोई भी साइड से आप, क्योंकि दोनों साइड सेम है हमारी, तो इस तरह से मैंने इसको फोल्ड करना है इस तरह से, और फिर उसको भी इस तरह से। ये देखिए, तो अब आप जो है इस चोली को इस तरह से भी रख सकते हो। अदरवाइज़ मैं जो क्या कर रही हूँ वेस्टर्न लुक देने के लिए इसके ऊपर यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी स्टिच लगा लूँगी और ये वाली जो चोली है यहाँ पे अटैच कर दूँगी। तो ये देखिए बहुत ही सुंदर फ्रो जो वेस्टर्न ड्रेसेस की होती है रेडीमेड चोली, तो उस टाइप की बन जाएगी। अब इसको बांधना कैसे है, इसको हम जस्ट इस तरह से अपने कान्हा जी को पहनाएंगे। यहाँ पे हल्के से दो, एक रिबन यहाँ पे और एक रिबन यहाँ पे ऐड कर देंगे। ये जस्ट फ्रंट साइड में आएगा, बैक साइड में कुछ नहीं आएगा, जस्ट रिबन ही जाकर नेक के अराउंड बन जाएंगे। तो ये मैं जो है यहाँ पे स्टिच लगाकर इसको जो है फ्लावर की लुक दे देती हूँ इस तरह से, और इसको भी, और यहाँ वाला जो पोर्शन है दोनों साइड्स का वो मैं यहाँ पे जॉइंट कर देती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने जो है बाजू को यहाँ दोनों साइड से स्टिच कर लिया और ये वाले जो मैंने फ्लावर्स शेप के बनाए थे इनको मैंने जो है हल्का हल्का यहाँ से बैक साइड से स्टिच कर लिया। एक मैंने ऊपर वाली साइड में इस तरह से रिबन डाल दिया। तो अब मैं आइए आपको जो है मेरे कान्हा जी को पहना कर दिखाती हूँ। तो आप किसी भी साइड से इसको इस तरह से पहना सकते हैं। तो ये देखिए, अब जो है कान्हा जी के हाथ नीचे की ओर जाएंगे और इस तरह से। अब जो ये मैंने चोली रेडी की थी, अब मैंने इसको इस तरह से पहनाना है। तो आपको मैं चोली की लुक दिखाती हूँ। चोली की लुक बहुत अच्छी आएगी, जैसे हमारे जो है वेस्टर्न गाउन वगैरह में होती है तो उसी टाइप की बनेगी। ये देखिए, तो इसके ऊपर आप कोई भी कैप या फिर कोई भी पगड़ी वगैरह पहना सकते हैं या बांध सकते हैं। तो ये है आज की हमारी ड्रेस। अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे फ्रेंड्स।